हेलो स्टूडेंट्स, अब हम सीखेंगे laws of refraction. रिफ्रैक्शन के भी दो लॉ हैं। पहला लॉ है स्नेल्स लॉ, जो कहता है कि sine of I upon sine of R is equal to constant. यानी आई का मतलब यहाँ पर है एंगल ऑफ इंसिडेंस, are का मतलब है एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन। तो इसका मतलब हुआ sine of angle of incidence upon sine of angle of refraction is equal to constant. और ये कांस्टेंट जो है एन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी कहलाता है। तो ये आपका पहला लॉ हुआ। दूसरा लॉ है incident ray refracted ray normal at the point of incidence all lie in same plane. तो आप देखेंगे कि ये सेकेंड लॉ जो है वो लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन के सेकेंड लॉ के जैसा ही है। वहाँ पर रिफ्लेक्शन वर्ड यूज हुआ था, यहाँ पर रिफ्रैक्शन या रिफ्रैक्टेड रे वर्ड यूज होगा। पहले लॉ में भी सिमिलैरिटी देखेंगे, वहाँ पर भी पहला लॉ जो है वो एंगल के बारे में बात करता था, यहाँ पर भी ये पहला लॉ जो है एंगल के बारे में बात कर रहा है, प्रोवाइडेड यहाँ पर साइन ऑफ एंगल हो गया है, वहाँ पर सिर्फ एंगल था। I hope आपको लॉज ऑफ रिफ्रैक्शन समझ में आया होगा। तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें। अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें और बेल का बटन ज़रूर दबाएं और अपने दोस्तों में भी शेयर करें ताकि ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके और सभी लोगों की मदद हो सके, क्योंकि ये बोर्ड का बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। ईयर टू थाउजेंड नाइनटीन में भी लॉज ऑफ रिफ्रैक्शन दो मार्क्स के आए थे। तो उम्मीद करता हूँ आप इसे सभी के साथ शेयर करेंगे। Thank you very much.